पहला कोस्चन है थ्रीपी कच्छक में कितने त्रिज नोड होंगी तो दोस्तों नोड क्या होता है नोड दो प्रकार के होते हैं पहला है गोली नोड इसे त्रिज नोड भी कहते हैं त्रिज नोड इसका सूत्र होता है एन माइनस एल माइनस वन यल क्या है दूसरा क्या है अगोली नोड इसे कोणी नोड भी कहते हैं कोणी नोड बराबर होता है दूगन्सी क्वांटम संकिया यल के बराबर अब हमको देखना है 3p कच्चक में त्रिज नोड इसका फार्मूला होता है एन माइनस एल माइनस वन तो 3p के लिए यन कमान कितना होगा 3-P कच्छक के लिए यल कमान होता है 1-1 बरावर आ जाएगा 2 घट जाएगा 3 में तो 1 यानि इसका एंसर सही होगा D 1 दोस्तों प्रतेक P उपकोस के लिए यल कमान यानि दुगनसी कौन्टम संख्या कमान भिन भिन होता है कैसे यहां प्रतेके लिए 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 यहां प कि तो यान सर आप कॉन सा सही होगा डी एक दूसरा कोस्चन है खोरडी कच्छक में कितने कॉनी नोड होते हैं तो कॉनी नोड का सूत्र होता है कॉनी नोड ल, बराबर होता है यल, यहनि, बिगांसी कॉंटम संख्या का मान ही कोणी ही नोड होगा तो yes उपकोस के लिए यल का मान होता है, 0, p उपकोस के लिए 1, d उपकोस के लिए 2, और f उपकोस के लिए 3 तो 4d कच्चक के लिए d बराबर कितना होगा? 2 यानि 4D कच्छक में कौनी नोड होंगे दो तो आप एंसर कौन सा सही है C दो तीसरा कुस्चन है निम्न लिखित में से किसके आधार पर इलेक्टरान के निश्चित मार्ग या प्रछेप पत के अस्तित्व की संभावना समाप्त हो जाती है तो मित्रों हाईजेन बरग ने अनिश्चित्ता का सिध्धान्त दिया था इसलिए इसका एंसर कौन सा सही होगा B हाईजेन बरग का अनिश्चित्ता का सिध्धान्त चौथा कॉस्चन है तीसरी कच्छा से समबंधित कच्छकों की कुल संख्या कितनी होगी तो मितनों इसका लिए प्रानिक मिन नियास लिखते हैं तो 1 एस पहली कच्छा हो गई 2 एस 2 पी दूसरी कच्छा हो गई 3 एस 3 पी और 3 डी ये तीसरी कच्छा हो गई तो तीसरी कच्छा में कितने कच्छक होंगे 3 एसका एक कच्छक होता है P के 3 कच्छक होते हैं और D में 5 कच्छक होते हैं 1, 2, 3, 4 और 5 तो कुल कितने हो गए 1 प्लस 3 प्लस 5 इसक्वल टू 9 तो ये आपका एंसर होगा 9 C नमबर का एंसर आपका सही होगा पांचमा कोस्चन है समान इलेक्टरानिक विन्यास वाले आईनों का यूगम कौन सा सही है तो इतनों इसका सही एंसर होगा B, FE 3 प्लस आईन और MN 2 प्लस आईन कैसे FE का परमाड करमाग होता है 26 इसमें 3 इलेक्टरान त्याग देने पर 3 प्लस आईन बनाएगा 26 में 3 घटे घट के इतना आएगा 23 और मेगनीज का होता है 25 ये दो इलेक्टरान त्याग कर 2 प्लस आईन बनाएगा तो इसमें माइनस 2 करेंगे तो आएगा इसकौल टू 23 तो ये FE 3 प्लस आईन और MN 2 प्लस आईन यूगम सही होगा प्रस्ण सात्मा है एक अच्छा के 2 इलेक्टरानों में भिन्नता होगी तो मित्रों किसी भी मुख quantum संख्या में 3 quantum संख्या का मान समान होता है किन्त चौथी quantum संख्या अबस्द भिन्न होगी वह कौन सी है चक्रण quantum संख्या इंगलेश में इसको spin बोलते हैं यानि spin quantum संख्या भिन्न होगी ये answer आपका D number का सही है तो D आपका answer हो जाएगा आठमा question है चुम्ब की quantum संख्या संबंधित है तो मित्रो चुम्ब की quantum संख्या संबंधित होती है अभी भिन्नियास प्रस्न नंगमा है एन आई 2 प्लस आयन में आयुगमित इलेक्ट्रानों की संख्या कितनी होगी तो निकल का परमाण उक्रमांग होता है था इस इलेक्ट्रानिक बिन्नयास लिखेंगे तो कुछ इस प्रकार होगा वन स्तूद ऐस तू तू टू पी शिक्स ठे एसुड़reno 1 *** ट्रीडी एट दो इलेक्ट्रान त्यागने के बाद एन आए में कितनी एलेक्ट्रान बचेंगे 26 26 अब इसका इलेक्ट्रानिक बिन्यास कुछ इस प्रकार होगा वन अस्ट्वी तू एस छूध्य Él y तू, तू, थ्री पीसीक्स, 4S से दो इलेक्टान निकल जाएंगे, तो बचेगा यहां पर 3D, 8, अब 3D, 8 के कछक में इलेक्टान भरके देखते हैं, डी उपकोस में कितने कच्छक होते हैं पांच एक दो तीन चार और पांच तो दो इलक्ट्रान यहां आ जाएंगे दो इसका आंसर सही होगा दो तो भी नमबर का इंसर आपका सही होगा दसमा question है मित्रूं के परमाड संख्या 19 के मतलब होता है potassium परमाड संख्या 19 के बाहतम इलेक्टरान की 4 quantum संख्याएं हैं तो सबसे पहले हम इसका electronic बिन्यास लिखेंगे 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 कितने हो गए 2, 2, 4, 6, 4, 10, 12, 12, 16, 18 बचा एक तो 4S1 अब 4S1 आखरी इलेक्टरान हुआ तो 4S1 के लिए देखते हैं 4 quantum संख्याएं यहन बराबर क्या होगा 4, N बराबर 4, YS बराबर अब मित्रों YL का मान क्या होगा YS के लिए 0 YL का मान होगा 0, अब YL बराबर 0 के लिए YM का मान भी 0 होता है अब स्पिन संख्या प्लस एक बटे दो, YM माइनस एक बटे दो होगी तो यहाँ पे चुकि एक इलेक्टरान है तो YS बराबर हो जाएगा प्लस एक बटे दो तो कौन सा एंसर सही है? YN बराबर 4, YL बराबर 0, M बराबर 0 और YS बराबर प्लस एक बटे दो यानि आपका B नंबर का एंसर सही होगा 11 हमा कोस्टिन है मित्रों दूइगन सी क्वांटम संख्या वाले उपकोस में कुल कच्छकों की संख्या कितनी होगी? तो दूइगन सी क्वांटम संख्या वाले उपकोस में कुल कच्छकों की संख्या होती है मित्रों 12 प्लस वन यानि की A नंबर आपका सही होगा क्रिश्टिन बारमा है उच्छेतम तरंग दैर्द हवाला विकिरन कौन सा है? तो उस्षितम तरंग देर्द वाला विक्रण होता है मित्रों रेडियो तरंग ये सबसे दूरी ते करता है सबसे ज़्यादे दूरी ते करता है क्यों कि ये इसकी तरंग देर्द सबसे अधिक होती है प्रस्ण 13 हमा है समस्थानिकों में इनकी संख्या समान होती है समान होते हैं और परमान उभार भिन होता है उसे समस्थानिक कहते हैं तो परमान उक्रमांग किसका समान होता है परमान उक्रमांग क्या है प्रोटान की संख्या परमान उक्रमांग है इसलिए समस्थानिकों में संख्या किसकी समान होगी प्रोटान की ए नंबर सही है प्रस्न गूंद में कुल इलेक्ट्रानों की संख्या है तो मित्रों एक इलेक्ट्रान पर आवेश होता है एक दसम्लाव 6 गुने 10 कि घाते माइनस 19 स्कूलान अब 6 दसम्लाव तीन नव पर कितने इलेक्ट्रान होंगे तो 6 दसम्लाव तीन नव बटे एक दसम्लाव 6 बरावर कितना आएगा तीन दसम्लाव नव नव यनि लग भग 4 तो आपका एंसर सही होगा 4 अगला कोस्चन है मित्रूं के लिए निम्न में से कौन सा सही क्वांटम संख्याओं का सेट है तो फोरडी कच्छक के लिए यन बरावर कितना होगा 4 यल बरावर कितना हो जाएगा डी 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 उप कोस्च के लिए यल कमान कितना होता है यस पी डी यक यस के लिए यल कमान जीरो पी के लिए एक डी के लिए दो और एफ के लिए तीन होता है तो यहाँ D के लिए YEL कमान कितना हो जाएगा 2 YEM बराबर कितना हो जाएगा 1 और YEM बराबर चुकि एक है इसलिए YES कमान होगा प्लस एक वटे दो तो आपका कॉंसा एंसर सही है 4, 2, 1 4, 2, 1 और माइनस एक वटे दो यहाँ पे माइनस एक वटे दो आएगा आपका D नंबर का एंसर सही होगा सोलाहमा कोश्चेन है मित्रों सोडियम परमान के अंतिम इलेक्टरान के लिए द्विगन सी क्वांटम संख्या यल कमान होगा तो सोडियम का परमान करमान होता है ग्यारा इलेक्टरानिक बिन्यास लिखते हैं तो 1-2-2-2-2-2-6 10 हो गए 3-1 अब 3-1 के लिए द्विगन सी क्वांटम संख्या का मान देखते हैं तो यल बराबर यस उपकोस के लिए कितना होता है 0 यह आपका एंसर क्या होगा 0 0 यह नंबर आपका एंसर सही होगा सत्रामा कुस्चन हमित्रों यह फी 3 प्लस आयन में डी इलेक्टरानों की संख्या है तो यह फी का परमान करमांग होता है 26 अब चूंकि यह फी 3 प्लस है तो इसका मतलब होता है 26 में 3 इलेक्टरान घट गए तो कितना आगया बराबर 23 अब 23 का इलेक्टरानिक भी नियास लिखके देखेंगे तो कुछ इस प्रकार होगा 1-2,2-2 2-P-6 3-2 3-P-6 कितने हो गए 2-2-4 6-4-10 दुबारा 6-18 4-2,9-20 अब मचा 3-D 23 इस इस में 3 आएगा 3 इलेक्टरान तो प्रस्न पूछा D इलेक्टरानों की संख्या है तो D इलेक्टरान में कुल कितने इलेक्टरान है 3 तो इसका एंसर सही होगा 3 यानि कि D नंबर का एंसर आपका सही होगा आपका एंसर प्रस्ण बैंक में B यानि कि 5 दिया गया है जब कि इसका एंसर सही होगा 3 क्यों कि 3D से पहले 4S कच्चक आता है तो इलेक्टरान पहले 4S कच्चक में भरेंगे इसके बाद 3D में और 3D में 3 इलेक्टरान बच रहे हैं इसलिए एंसर 3 होगा यानि कि D नमबर आपका एप्शन सही होगा 3 अगला क्यों है परमाण के उपकच्च में अधिक्तम इलेक्टरान की संख्या निम्न सूत्र द्वारा निकालते हैं तो मित्रो कच्छा अगर है, कच्छा में अधिकता मिले प्रान की संख्या ग्याद करनी है, तो सूत्र होता है 2 यन स्क्वेर, जहां यन क्या है? कच्छा की संख्या, लेकिन यहाँ पे उपकोस पूछा है, तो उपकोस में अधिकता मिले प्रानों की संख्या ग्याद करने का स दो यनि कि 4L प्लस 2 D नंबर का आपसन आपका सही होगा आखरी कोश्चन है मित्रों प्रकास विद्धुत प्रभाव में निस्कासित इलेक्टरानों की संख्या प्रयूक्त प्रकास की तीव ब्रता के समानुपाती होता है ओै कि झांओगर झांचिगो अग्सजद देसे जेँ सकते हैं उस आप दो में खितरों की समानुपाती क की समानुपती होता है